बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। चाय वगैरह के बाद मेरे हिसाब से आप लोग सेटल हो गए होंगे। आ, सुबह से सबसे पहले आप सबकी सराहना इस बात के लिए कि आप हमारे इस युवाओं के सम्मेलन में हमारा भरपूर साथ दे रहे हैं। जब मुझसे चर्चा हुई कि इस सम्मेलन में क्या करना है और मेरी ज़िम्मेदारी क्या होगी, तो मैंने बड़े मन से एक बात कही। बहुत कम लोग मेरे बारे में जानते हैं, जल्दी से बताना चाहूँगा। मैं मूलतः भारतीय शास्त्रीय संगीत का विद्यार्थी हूँ और किन्हीं कारणवश इस काम से जुड़ा हुआ हूँ। साहिर साहब की एक लाइन याद आ गई हमें, साहिर लुधियानवी साहब की, चलो एक बार फिर से अजनबी बन जाएँ हम दोनों। और मुझे कई बार ऐसा लगता है कि ये लाइन आज के गीत संगीत पर बड़ी लागू होती है। जब कोई अच्छा गाना मैं सुनता हूं तो बड़े ज़हीन और काबिल संगीतकार हमारे बीच होंगे, तो फिर गुलजार साहब की लाइन याद आती है कि तुम आ गए हो, नूर आ गया है, वरना चरागों से लौ जा रही थी। तो अच्छा गीत सुनता हूं, अच्छा संगीत सुनता हूं, तो लगता है नहीं अभी तो जिंदा है भाई, पूरी तरह से नहीं मरा है। फिर अंत में जब रेडियो के माध्यम से संगीत सुनता हूं तो रेडियो में भी दोनों अलग अलग तरह के संगीत सुनाई पड़ते हैं, तो उसमें फिर ये भी सुनने को मिलता है, क्योंकि ज़्यादा नौजवान चेहरे मुझे नहीं नज़र आ रहे हैं यहाँ पर, लेकिन नौजवानों का पसंदीदा गाना भी सुनने को मिलता है कि लड़की ब्यूटीफुल कर गई चुल। समझ रहे हैं आप लोग? तो लड़की ब्यूटीफुल कर गई चुल। तो मैं कुछ ऐसे लोगों को इस मंच पर आमंत्रित करूंगा। युवाओं का सम्मेलन है और युवाओं के लिए संगीत बनता है, लेकिन आपको एक बड़ी दिलचस्प बात बताऊं, बड़ा रिसर्च करके मैं आया और हाल में एक टेलीविजन प्रोग्राम मैं देख रहा था, इसका जिक्र जरूर करूंगा, बड़ा मशहूर कार्यक्रम है, मुझे बताया गया, उसको बनाने वाले लोगों से भी मैंने संपर्क किया, तो उसमें छोटे छोटे बच्चों की गायकी की प्रतियोगिता होती है। छोटे बच्चे जिनकी उम्र है 11 साल, 10 साल, 12 साल, और देख के मुझे बड़ा अजीब सा लगा कि वो छोटे बच्चे जो गाना गाते हैं वो सब उस जमाने का गाना है जब उनके माता पिता नहीं होंगे। तो जब वो जो संगीतकार लोग आएंगे इनको प्रभावित करने, जब उस प्रतियोगिता में वो गाना गाते हैं तो नए जमाने गाना नहीं गाते, वो गाते हैं 40 साल पुराने गाने, 30 साल पुराने गाने। तो कहीं पर तो भाई हमें यह सवाल पूछना पड़ेगा अपने आप से कि क्या जो आज का संगीत है या आज का गीत है, मैं आरोप नहीं लगा रहा हूं, क्या उसकी आत्मा मर गई है?
या हमारा नौजवान जो संगीत सुन रहा है, जिसके लिए हम इतना सारा म्यूजिक बना रहे हैं या इतना सारा म्यूजिक हम लोकप्रिय बना रहे हैं, क्या वो वाकई सुरीला नहीं रह गया है? ये कुछ बड़े बुनियादी सवाल हैं कि छोटे-छोटे बच्चे भी 40 साल पुराना वाला गाना गाकर सुना रहे हैं और उससे प्रतियोगिता जीत रहे हैं। तो इन्हीं विषयों पर हम चर्चा करेंगे और हम आपसे उम्मीद करेंगे कि आप भी अपनी राय इसमें से देंगे, ताकि मुझे ये तो पता चल सके कि आपके किस ज़माने का संगीत सुन रहे हैं। रेडियो स्टेशंस के बारे में अच्छी तरह से जान लीजिए कि पुराने म्यूजिक को सुनाने और बजाने के लिए ना सिर्फ कार्यक्रम होते हैं, पूरे पूरे अलग से रेडियो स्टेशंस चलते हैं। तो उस समय का म्यूजिक आज भी कितना तन्मयते से, तन्मयता से लोगों के दिलों में बसा है, लोगों के दिमाग में बसा है, ये समझने की जरूरत है। और किसी को बुलाने से पहले, ये एक सज्जन है थोड़ी देर पहले यहाँ मौजूद थे, तो ये आने से पहले यहाँ अपनी एक किताब दे गए मुझे प्रसून, और उन्होंने बता दिया कि भाई आप जो विषय उठा रहे हैं तो मेरी किताब का जिक्र कर दीजिएगा, क्योंकि मैं अभी भी इसको जिंदा रखने की कोशिश कर रहा हूँ। तो प्रसून तो नहीं है, किताब थमा गए मुझे, तो मैं उनको उनके माध्यम से आपको बताना चाहता हूँ। अब मैं अपने मेहमानों को बुलाना चाहूँगा यहाँ पर। सबसे पहले Sajid Wajid साहब, आइए आइए। इन लोगों के बारे में, इनके काम के बारे में मुझे कतई बताने की ज़रूरत नहीं है, और <clears throat> हम लोग पहले भी कार्यक्रमों में रह चुके हैं। आइए भाई, और बड़े दिल से यह संगीत बनाते हैं, तो इनसे प्यार से पूछेंगे इनकी मजबूरियां क्या हैं। और इन सब लोगों के लिए एक चुनौती होगी जब इस कार्यक्रम का अंत होने लगेगा, इस सेशन का, तो ये सब जो है अपने ज़माने के गाने गा के सुनाएंगे, मेरे ज़माने के नहीं। बैठिए। Kanika Kapoor हैं आप, प्लीज़ आइए। इनके गीत बहुत लोकप्रिय हैं। मेरे साथ एक नौजवान सौरभ शुक्ला काम करते हैं, इनके बहुत बड़े फैन हैं। प्लीज़ आइए मैम। और जब मैंने उनसे पूछा कि भाई इनके लोकप्रिय गीतों के बारे में कनिका जी के बताइए, तो सौरभ ने तुरंत मेरे मुंह पे वाक्य का चांटा मारा और कहा कि वो आपकी जनरेशन की नहीं है। तो प्लीज़ बैठिए बैठिए बैठिए। और कौसर जी प्लीज़ आइए। बड़े खूबसूरती शायरी ये लिख रही हैं। इनका एक सूफी कलाम जो है एक बड़ी मशहूर फिल्म में मुझे बहुत पसंद आया, तो इनसे भी हम यही जानना चाहेंगे कि इनको कितने लोग ऐसे काम दे रहे हैं, या अगर ये, हाँ आप लोग कहीं भी बैठ सकते हैं, आप लोग तो जोड़ी है ना। अच्छा, आप लोग लड़ते रहते हैं इसे। अच्छा, आपको गारंटी मैं शरीफ आदमी हूँ, चलिए कोई बात नहीं। तो हाँ, आप लोगों को अपने पास आपके नज़दीक में आपका माइक रखा हुआ है।
Hello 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 check या
तो जैसे मैंने कहा कि ये सब लोगों के काम को आप जानते हैं, तो उनको मुझे मिलाने बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। मूल बात बड़ी सिंपल सी है, बड़ी सरल सी है कि आज का जो गाना बनता है वो उम्र दराज क्यों नहीं होता। बड़े बड़े शायरों ने कहा है कि गाने जो हैं वो गहनों की तरह होते हैं, गाने जो हैं वो विरासत की तरह होते हैं, संगीत अमानत होता है। आ, मेरे जैसा आदमी जब संगीत का शिक्षण की जो प्रक्रिया थी उससे गुजर रहा था तो एक गंडा बनाने की प्रक्रिया होती है और कहते हैं कि उसमें जो है उस्ताद जो उसकी धरोहर है, जो उस्ताद की दिल की तासीर है, वो आपको आगे दे देता है चलाने के लिए, एक तरह से हैंडओवर करता है। तो ये लोग, आप लोग क्या हैंडओवर कर रहे हैं, थोड़ा सा इन लोगों को बताना पड़ेगा। आज मैं आपसे शुरू करना चाहूँगा। बहुत सारे लोगों से मैं ये सवाल पूछता हूँ, आपसे भी पूछूंगा कि आप लोगों के ऊपर किसी किस्म का दबाव होता है या वाकई आप अलग तरह का म्यूजिक बनाना चाहते हैं लेकिन कहीं पे भी वो छोटी सी अपॉर्चुनिटी भी आपको नहीं मिलती?
सबसे पहले कहना चाहूँगा कि संगीत में बहुत सारी दिशाएं होती हैं, सो एक उसके लिए सीखा जाता है।
हम्म,
जैसे आपने कहा गंडा बंधन होता है, और वाकई गुरु से जब आप सीखते हैं तो गुरु अपने दिल की सारी बातें आपको बताता है, ताकि वो आप सीखना इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि आपके सवाल पे आ रहा हूँ, क्योंकि ये जो सवाल आपने कहा कि आपके मजबूरी होती है कि नहीं, तो मजबूरी तो होती है, हंड्रेड परसेंट होती है, because एक फिल्म है, एक स्टोरी है, एक कैरेक्टर है।
हम्म, हम्म, हाँ, मजबूरी होती है, हम्म, हम्म। ये बड़ी ईमानदार बात है, मैं बीच में ही टोक रहा हूँ आपको, कम से कम कोई ये ईमानदारी से वरना बड़ा अच्छा लगता है लोगों को ये कहना कि नहीं अरे साहब हम तो जो संगीत दे रहे हैं कमाल का है, तो आपको तो पता ही नहीं है हम क्या बना रहे हैं।
नहीं नहीं, बिल्कुल मैं सच बोल रहा हूँ।
हाँ,
और हम लोग क्योंकि since we belong to industry only, because हमारे फादर श्री उस्ताद शराफत अली खान साहब तबला वादक थे, जो अब नहीं रहे, लेकिन उनसे हमने बहुत कुछ सीखा। तो जब फिल्म संगीत करते हैं आप तो उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है कि you know ये स्टोरी है, ये कैरेक्टर है, इससे आप हिल नहीं सकते। दुविधा का चक्कर यही है कि सीखना का काम आता है कि पांच सिचुएशन है, या तो हीरो लड़की को प्रपोज कर रहा है <laughs> या लड़की हीरो को प्रपोज कर रही है, नहीं वही चीज़ चल रही है ले,
हम्म, हम्म, ये तो पहले ज़माने में भी होता था ना। तो पहले ज़माने में लोग कहते थे तुम्हारी जुल्फ के साए में शाम कर लूंगा। अब आप लोग कहते हैं कि ऊंचे से ऊंचा बंदा पॉटी पे बैठे नंगा।
बट उस टाइम पे क्या होता,
हाँ ये फैक्ट है, ये लिरिक्स हैं आज के ज़माने में।
नहीं नहीं, ये बिल्कुल सही बात है, लेकिन ये मेरे लिरिक्स नहीं है, ये पॉटी पे बैठा नंगा जिसके हैं ये उसको पकड़िए, बिल्कुल ज़रूर पकड़िए, क्योंकि हमने आज तक जितना भी काम किया है।
हाँ। नहीं नहीं, आपके मैं ही नहीं कह रहा हूँ। हाँ
I would like, hello hello, थोड़ा सा लो कर दो।
जी।
एक्चुअली uh, आज जब uh, आप लोगों के सामने बैठा है तो सबसे पहली बात तो ये बोलूँगा कि I am not gonna lie and I am not gonna behave like a decent man, और जो सच है वो बोलना चाहता हूँ, जो दिल में है वो बोलना चाहता हूँ।
हम्म।
पहले संगीत मांगा जाता था इसलिए बनाया जाता था, आज संगीत छीन लिया जाता है इसलिए फेंक दिया जाता है।
<laughs> लेकिन ये तो बड़ा, भाई ये तो बड़ी ज़्यादती हो जाएगी ना फिर।
That's what I feel.
लेकिन एक मिनट, चूंकि आपने ये बात कही है और आपके और आपके पास आने से पहले दिल में कहीं मलाल नहीं होता? अंग्रेजी का शब्द है फ्रस्ट्रेशन, सबके जीवन में आता है, तो होता नहीं यार क्या है, मतलब ये तो दस मिनट में गाना बन गया, वो जितना आपके आधुनिक ऑर्केस्ट्रेशन है, डिजिटल म्यूजिक है, उससे गाना छप भी गया, उसके बाद लोड होकर गाना अपलोड भी हो गया, उसके बाद डाउनलोड भी हो गया, तो कहीं फ्रस्ट्रेशन नहीं होता कि गीत कहाँ गया, संगीत कहाँ गया?
Frustration एक्चुअली सर, देखिए मैं बहुत ही you know मैं रिसर्च पे नहीं जानता, मैं मैं ये चीज़ सोचता हूँ, मेरे ये मानना है जो चीज़ बिकती है ना उस वो गलत नहीं है।
हम्म ठीक है।
आई बिलीव that, क्योंकि एक वक्त था जब रीमिक्सेस बन रहे थे और हम लोगों ने कुछ ऑब्जेक्शंस उठाए थे, क्योंकि जो आर डी बर्मन जी के गाने थे वो डीजे फलाना और डीजे डिमाका का नाम छप के आता था।
हम्म हम्म हम्म
तो I felt के you know आने वाली जो जनरेशन है वो आर डी जी के गाने को नहीं जानेगी, वो बोलेगी ये गाना डीजे ने इसने बनाया है, फलाने इसने बनाया है।
हम्म
मगर कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो रिस्पॉन्सिबल है ना, और वो कोई है हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबल है जो आवाम में है ना बांटना नहीं चाहता, वो अकेला खाना चाहता है।
हम्म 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 वो कौन है?
और जब अकेला खा नहीं, बहुत सारे लोग हैं मेरे इशारे को, मतलब इनसे बड़े गुनी लोग तो यहाँ पर है ही नहीं।
हाँ?
हमारी म्यूजिक इंडस्ट्री से बड़ा यहाँ पर ट्रॉमा हिंदुस्तान के अंदर कोई है ही नहीं, टू बी वेरी फ्रैंक। तो जब एक ऐसी होती है ना कि
ये बाजार है, ये बाजार का दबाव है, ये प्रोड्यूसर है, ये म्यूजिक कंपनियां हैं, ये रेडियो स्टेशन हैं, ये हैं तो कोई ना, ये डिस्को चलाने वाले हैं।
सर आप तो आप तो सबको जानते हो।
<laughs> नहीं, मैं जानता हूँ, मैं आपके मुंह से सुनना चाह रहा हूं।
<laughs> आप तो सबको जानते नहीं सर, कहीं ना कहीं I I very strongly believe this कि बहुत सारी चीज़ें चेंजेस तो हुई हैं। ये जो आपने आज शो रखा है, एक वक्त होता था कि जब मैं और वाजिद, हमारे डैड हमको परखते थे कि गाना क्या बनाया है, इस गाने की लिरिक्स के अंदर मासूमियत होनी चाहिए।
हाँ। हम्म
मोहब्बत में पहले मासूमियत होती थी, हर चीज़ में मासूमियत होती थी, पर्दे होते थे, शर्म होती थी। आज मेरे ख्याल से बहुत सारी चीज़ें हैं ना बहुत ही ओपन हो चुकी है, जिसको हम बड़े स्टाइल से कहते हैं कि बहुत ही नंगा हो गया मामला, तो वो बहुत कुछ हो गया है।
हाँ।
लिरिक राइटर्स, खैर मेरे साथ तो लिरिक्स की मदर इंडिया बैठी हुई है। I am a big fan of Kausar Munir. मतलब इस इस वक्त भी अगर कोई शायरी का इस्तेमाल करता है और सेंसिबिलिटी का इस्तेमाल करता है तो I think she is there. Give her a very big hand please.
मैं आप ही के पास आने वाला था। एक गाना मैंने जब आपका सुना इस कार्यक्रम को करने से पहले, तो लगा कि आप सूफियाना कलाम लिखने की कोशिश कर रही हैं आज की फिल्म इंडस्ट्री में, लगा कि हाँ जी। तो आपका गाना है बजरंगी भाई भाईजान फ़िल्म का।
कौन सा गाना था वो? आज तू जो मिला।
हाँ।
हाँ हाँ।
तो अगर आप ये गाना अपने प्रोड्यूसर को बताती कि भाई मुझे इस तरह का गाना लिखना है, या जैसे इन्होंने बड़ी ईमानदारी से कहा कि फिल्में ही मांग ही हो रही है, तो पहली प्रतिक्रिया क्या होती है? रिजेक्शन की होती है या कहते हैं हाँ हाँ ठीक है, कम से कम हम ट्राई करते हैं?
मैं थोड़ा सा रिवाइंड करना चाहूँगी दस मिनट।
प्लीज़ प्लीज़।
मैं आपकी बात से सहमत नहीं हूँ।
अच्छा, बिल्कुल बताइए।
जो सोसाइटी होती है, जो समाज होता है, जिस तरह के लोग होते हैं, जो उनकी बोलचाल की भाषा होती है, जो उनकी सेंसिबिलिटी होती है, जो उनका मिलना जुलना, रख रखाव, उठना बैठना होता है, आजकल की फ़िल्में वही ज़बान बोल रही हैं। अगर मैं यहाँ पे जो भी Youth For Change हैं, <laughs> अगर मैं उनसे कहूँ मैं तेरे जुल्फ़ों के साए में बैठकर ता उम्र you know यूँ ही मदिरा पीना चाहती हूँ, वो कह देंगे या right, you know.
हम्म या
So you gave an example of Gulzar Saab. Gulzar साहब जिन्होंने शुरू किया था मोरा गोरा अंग ले लो मोहे श्याम रंग दे दो, वो आज के डेट में कहते हैं आंखें भी कमाल करती हैं, पर्सनल से सवाल करती हैं।
हम्म ठीक है,
That is a modern idiom.
ठीक है।
Amitabh Bhattacharya, Swanand Kirkire, Irshad Kamil, Gulzar साहब, जावेद साहब, ये अपना वरुण ग्रोवर।
भाषा को लेकर बहुत बहस होती है इसीलिए, क्योंकि जो जो इंग्लिश है हमारे माध्यम में भी होती है, कोई गलत बात नहीं, होनी भी चाहिए भाषा को लेकर, लेकिन जो जो इंग्लिश घूम घूम के आ रही है, तो इससे आपको लगता है कि ये सिर्फ नौजवानों की पुकार है, आप लोगों ने अपना खुद का मार्केट सोच रखा है और उसके हिसाब से आप गाना बना देते हैं?
नहीं, बहुत मैं मैं कहती हूँ एक मिनट के लिए फिल्में, संगीत, गीत ये आप अलहदा रख लीजिए। अगर मैं किसी नॉन हिंदी स्पीकिंग किसी फॉरेनर से मिलती हूँ, मेरे लिए and and I am good at English, I am from a convent school, I am from Saint Xavier's College, it is difficult for me कि मैं एक you know टकटकी में इंग्लिश बोलूँ, कहीं ना कहीं उसमें हिंदी आई जाती है और फिर मैं कहती हूँ अरे यार इस वर्ड का ट्रांसलेशन मैं कैसे करूँ।
ठीक है। हम्म।
यही सारी चीज़ें जो मुझे लगता है हमारी फिल्मों में, हमारे गीतों में, हमारे संगीत में आ, किसी ना किसी तरह से वो ब्लीड हो रहा है और उसमें I don't think उसमें कोई गलत बात है।
फिर इनकी उम्र क्यों नहीं हो पाती? अगर आपको लगता है कि ये ज़बान आज की ज़बान है या आधुनिक ज़बान है, नौजवान इसे बोल रहा है, इसके बोलने से किसी को कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन ये गाने इतनी तेज़ी से गायब कैसे हो जाते हैं? दो तीन चार हफ्ते, पाँच हफ्ते, मुझे नहीं पता, मैं उनकी व्यावसायिकता के बारे में जानकारी नहीं रखता, लेकिन बहुत तेज़ी से गायब हो जाते हैं। और यहाँ तक होते हैं कि जब वो वापस बसते हैं दो साल बाद तो आधे लोगों को पता भी नहीं होता कि ये दो साल पहले शायद कभी आए थे। और आप, मैं जानता हूँ आप दोनों लोग इस बात से इत्तेफाक रखते हैं।
लेकिन मैं, मुझे लगता है जो रह जाते हैं वो उनमें एक क्वालिटेटिव, एक कंटेंट, एक जिस जिसे आप कहते हैं एक शायरी, एक पोएटिक थॉट होता है।
हम्म
आज भी जो लोग अगर मुझसे पूछते हैं अच्छा आप क्या करती हैं, मैं कहती हूँ मैंने परेशान गाना लिखा था, बस <laughs> that is enough, and that was a song with poetic thought and word.
Hmm Kanika ji, क्योंकि
I think.
Well, I'd, I'd second that actually.
आपके
Um, मुझे भी मैंने तीस गाने गाए हैं पिछले 18 महीनों में दो साल में।
हम्म
बट uh, आज भी मैं जब कहीं जाती तो बोलती वो baby doll singer
hmm hmm.
you know so I like you to जी
ये तो पहचान हो गई आपकी, मतलब वो गाना जो था मेरे हिसाब से ये आपकी पहचान हो गई कि आपको उस गाने से पहचाना जाता है। लोग कहते हैं भाई आपने वो गाना गाया था, लेकिन उसमें कहीं आप संगीत की पहचान ढूंढ पा रही हैं? आपकी तो हो गई पहचान, उससे किसी को ऐतराज नहीं। सबके सफलता के अलग अलग नियम होते हैं, आयाम होते हैं, हर सफलता को अलग अलग तराजू पे लोग तौल, तौलते हैं, लेकिन संगीत की पहचान हुई क्या?
जी मैं ये कहना चाहूँगी दैट uh, आज के इंडस्ट्री uh, में हम आज के ज़माने में uh, इतना कंप्यूटराइज सब कुछ हो गया है बट फिर भी चाहे वो बेबी डॉल हो चाहे वो डाडा डस्से हो चाहे वो चिट्टियाँ कलाइयाँ हो चाहे वो ओए होए जवानी ले डूबी हो I think कोई भी गाना हो हर गाने में संगीत है।
हम्म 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 हम्म
एंड आप अगर या तो आप गा सकते हैं या आप नहीं गा सकते हैं। हर गाने में संगीत है।
ठीक
इट इज़ एज डिफ़िकल्ट आज की तारीख में एक गाना जो आज हम मैं गाती हूँ मेरे हिसाब से वो उतना ही डिफ़िकल्ट है जितना uh, दो लफ्ज़ों की कहानी uh, और चलते चलते और कोई और गाना हो। ऑफ कोर्स हर हर गाने की गायकी अलग है।
See
And that's what I'd like to say.
ठीक है, शायद आप कुछ कहना चाहते हैं। हाँ, फिर मैं आऊँगा आपके पास।
सी एज क्रिएटिविटी के साथ मैंने बहुत देखा है कि बड़े बड़े लोगों ने मुझे कहा है mistakes are creative you know keep doing mistakes so I think ये दौर है ना इस एग्जाम्पल के लिए करेक्ट है।
hmm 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 हम्म
There are lot of mistakes जिनको लोग बाग समझ नहीं पा रहे हैं और उसको क्रिएटिव समझते हैं।
हम्म।
और वो क्रिएटिव का धंधा वो बन चुकी है because there are there are people जो लिसनर हैं वो भी उसको उस पर बिलीव नहीं करते हैं। They just want to buy it any any song जो कोई उस पर ध्यान नहीं देता एक गाने को हिट कराने के लिए एक एक जद्दोजहद लगती है एक रिसर्च लगता है इनके साथ बैठा जाता है इनके साथ बैठा जाता है। हम लोगों ने जो काम किया है हमारे पास गाना डब करने से पहले सोनू निगम साहब आते थे दो दिन पहले आते थे गाना पूरी तरीके से याद करते थे। लिरिक्स राइट हाँ?
कितनी रफ्तार से अब बनता है? मुझे ये भी किसी ने बताया कि पहले के ज़माने की तरह से बैठकें कम हो गई हैं, वक्त कम हो गया है, फिल्मों को कम समय में बनना होता है।
नहीं चक्कर चक्कर क्या हो गया है ना चक्कर मैं बताता हूँ भाईजान ये जो कॉन्फ्लिक्ट है ना आज और कल के अंदर ये आज और कल के अंदर कॉन्फ्लिक्ट इतना हो गया है कि जो लोग सोचते हैं कि हम आज के साथ हैं वो ये भूल गए कि कल पार करके ही वो आज आए हैं।
हाँ हाँ। हम्म हम्म
I very honestly I tell you I really don't know how to explain it to you ये मैं सही तरीके से बता भी पा रहा हूँ कि नहीं पा रहा हूँ। You know जो लोग हम लोगों के साथ काम करके ब्लॉकबस्टर रिजल्ट्स निकालते थे I am not naming anybody and I am not tagging anybody please don't think like this मगर आज उन लोगों को ऐसा लगता है वो हमको एडवाइस देते जो लोग हमको सुन सुन के सीख गए वो हमको बोलते हैं यार बहुत पुराना लग रहा है यार।
यार ऐसा लग रहा है। अरे पुराने गाने आप देखो, पुराने गाने ही चल रहे हैं। यहाँ पर अगर मैं बोल दूं कि पुराने गाने किस किस को याद है तो मेरे ख्याल से सारे का हाथ उठ जाएगा। नए गाने अगर मैं किसी से पूछ लूं तो दो तीन या चार लोग भी नहीं उसको बता पाएंगे।
यही यही ठीक यही पॉइंट है मेरा। ठीक है, हाँ साजिद कुछ कहना चाह रहे थे, तो मैं चाहूंगा कि कुछ यहाँ पे लोगों से पूछूं।
देखिए क्या है, मैं हाँ बिल्कुल, मैं ये कहना चाहूँगा कि <clears throat> ये जो सब डिबेट जो हो रही है, जब बात हो रही है, आपके जो सवाल है उसी पे आऊँगा मैं। पुराने गानों की जो बात है ना, उसमें सच्चाई है। आज जो कौसर ने बोला अभी कि आम फैम लैंग्वेज जो है, इसमें कोई शक नहीं कि आजकल यूथ जो है वो बहुत आम फैम लैंग्वेज बोलने लगा है। मुझे लगता है कि हमारी लैंग्वेज से ही हमारा प्रेम छूटता जा रहा है। क्योंकि क्या होता है, पढ़ाई लिखा
थोड़ी सी थोड़ी सी अगर हम ज़बान सुधार दें या ज़बान सुधारने की दिशा दिखा दें या ज़बान के अलग अलग मायने समझा दें तो उसमें कुछ नुकसान नहीं हो जाएगा, नौजवान का फ़ायदा ही होगा।
नहीं नहीं होता है बिल्कुल, बट चक्कर क्या है ना, ये हाँ
वो अपने इश्क का इजहार अगर मोहब्बत से कर देगा तो कोई दिक्कत नहीं है, चीखने की ज़रूरत नहीं है उसमें।
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। और ऐसा नहीं है कि उस तरह के गाने नहीं चलते अभी भी चलते हैं।
हम्म हम्म
और मैं एग्जाम्पल दूंगा मेरे ही गाने का एक, जो मैंने गाना किया था, तेरे मस्त मस्त दो नैन मेरे दिल का ले गए चैन।
हम्म हाँ, मैं मैं कहने वाला था। हम्म
अभी इतनी सिंपली तरीके से कहा गया है किसी के लिए, first time a boy looks at a girl, in this case Salman भाई looks at Sonakshi making that घड़ा जो, और हाँ भाई क्या हुआ, तबला बजना जरा।
hmm हम्म अच्छा
तो क्या होता है, और जब प्यार होता है तो पहली बात क्या आती है, जो दिल में बात आती है ना, जो सच्ची।
हम्म नहीं, लेकिन लेकिन जब आप लोगों के पास गाना आता है तो कभी आप उनसे कहते हैं भाई थोड़ा सा इसमें तब्दीली कर दीजिए, थोड़ा सा इसको ज़रा नरम बनाइए, थोड़ा सा।
जी नहीं, हम हम मैं मैं अपनी बात बताऊंगा।
मैं बता रहा हूँ इस, इस सेशन के बाद आप सब लोग मुझसे बाद में ही कहेंगे भाई ये बड़ा पुराने ख्यालात का आदमी है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख रहा हूँ, <laughs> आप उससे इत्तेफाक ना रखें।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। काम अभी भी जो हो रहा है ना, अच्छा काम जो होता है मिलजुल के ही होता है।
हाँ हाँ
और इसका एग्जाम्पल ये है कि whatever work we have done with Salman भाई, we do sittings for months, और तब जाके वो सिटिंग में गाने बनते हैं।
हाँ हम्म
कोई भी गाना ऐसा नहीं बन जाता कि आज बनाया और हो गया। We cherish the song, we sit on the song, lyrics पे बैठते हैं, मेहनत करते हैं, जो भी फिल्म की जो लैंग्वेज है उसके हिसाब से उसको दस दस दिन पंद्रह पंद्रह दिन देते हैं, तब जाके we go for रिकॉर्डिंग.
मैं चुप बस बस आ, कैसे क्या शब्द यूज़ करूँ, अंग्रेजी में उसे क्यूरियोसिटी कहेंगे, हिंदी में मैं सोच रहा हूँ दिलचस्पी के कारण। मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूँ कि जब, हाँ शिवानी मेरी निर्देशिका ने बताया इच्छुक, मैं बड़ा इच्छुक हूँ ये जानने का कि जब आप गाना लिख रहे हैं लड़की ब्यूटीफुल कर गई चुल, तो इसमें क्रिएटिव सेशंस जो होते हैं इस लाइन तक पहुंचने के लिए, ये प्रोसेस क्या होता है?
हाँ, ये ये
कितनी बड़ी बात है, कितनी गहरी बात है कि लड़की ब्यूटीफुल कर गई चुल, तो उसमें प्रोसेस क्या, आप अगर बताएं कौशल।
सबसे पहले तो जब ये जो पूरा सेशन हो रहा है और ये जो भी बात होती है, लोग कहते हैं संगीत संगीत संगीत, एक्चुअली आप लोग लिरिक्स की बात कर रहे हो।
ठीक है,
<laughs> I think सो.
बिल्कुल सही बात है, हाँ बिल्कुल
हाँ
एक्चुअली बात हो रही है लिरिक्स की।
सही बात है।
हाँ ठीक है, मैंने कहा पॉइंट है आपका वैलिड, क्योंकि मैंने कहा गीत संगीत सही बात है, लिरिक्स, हाँ जबान।
सेकेंडली I don't, ये जो स्पेसिफिक, हाँ करेक्ट, इसीलिए मैंने इन सब लोगों के नाम लिए। ये जो सारे मेरे कोलीग्स हैं, मुझ समेत, चलो मैं अपने आप को पीछे नहीं रखती हूँ, हम सब जानकार, पढ़े लिखे, लिटरेचर, लिटरेरी बैकग्राउंड के लोग हैं जो जानते हैं कि you know, अब इस स्पेसिफिक गाने का जो आप एग्जाम्पल दे रहे हैं,
हम्म। नहीं, मैं ऐसे और कई गानों का मैं पढ़ के आया हूँ, तैयारी के साथ आया हूँ, तो मैं और कई गानों का एग्जाम मैं, मेरी मेरी मूल नहीं नहीं मेरा कहने का आ, मूल मकसद सिर्फ ये है कि अमा यार कैसे हो भाई, सब दुरुस्त है यार, सब ठीक चल रहा है।
कहिए कहिए, हर फिल्म में एक ऐसा गाना होता है।
तो अगर यही गीत बन जाए जो आजकल बन जाता है, इसमें कौन सी रिसर्च लगती है, इसमें कौन सी सिटिंग्स होती है, मैं ये समझना चाह रहा हूँ।
ये होते हैं हुक वर्ड्स, ये सबसे मुश्किल होते हैं। अब आपने मुझसे बजरंगी भाईजान के बारे में पूछा, तू जो मिला जो गाना था, बल्कि वो हाथों हाथ लिया गया था, उसको कबीर ने पूरी फिल्म में सात बार इस्तेमाल किया, उसमें सात अलग अलग वर्सेस लिखे गए थे।
अच्छा, हाँ, हम्म हम्म
लोगों को वही याद होगा तू धड़कन मैं दिल, बट उसमें फिल्म के स्क्रीन प्ले के हिसाब से सात अलग वर्जन लिखे गए थे जो फिल्म में इस्तेमाल भी हुए थे। लेकिन उस फिल्म का, उसमें मैंने बज, वो भर दो झोली का जो वर्जन था वो भी लिखा था, लेकिन उस उस फिल्म का सबसे पॉपुलर गाना कौन सा था? जय जय Bajrang Bali. Why? That's the, that's the catchy, that's the hook, that's the LOL.
ठीक है।
तो हर, and the selfie song, that's the, that is the selfie song.
नहीं तो वो जैसे Kanika जी, आपने बेबी डॉल आपने बताया कि वो गाने से आप लोकप्रिय हुई, आपकी पहचान बनी, तो ये बेबी डॉल से आगे कोई गाना मिलता है आपको?
Yeah.
मतलब मिलता से मेरा मतलब है कि अलग किस्म का गाना, सबकी जो भी संगीत सीखेगा उसकी बुनियाद तो सही संगीतमय शास्त्रीयता से होती है, उसके बाद लोग अपना अपना रुख और तरीका बता बदल देते हैं। इस मुल्क में किशोर कुमार जैसे लेजेंड्स भी हुए जिन्होंने म्यूज़िक की औपचारिक ट्रेनिंग भी नहीं हासिल की थी। लेकिन आपको कोई कहता है कि भाई कुछ और गाने भी गाइए, कुछ और मौका भी आपको देते हैं, या ये Sajid Wajid साहब जो अगल बगल बैठे हैं कहेंगे यार अलग तरह का गाना हम आपसे गवाएंगे?
जी, अब मिलने लगे हैं। पहले बेबी डॉल हुआ, फिर आ, मैं लवली हो गई यहाँ।
हाँ,
सो वो इंग्लिश वर्ड्स ऑफ कोर्स गानों में आते हैं, बट उसके बाद जब चिट्टियाँ कलाइयाँ आया, फिर छिल गए नैना जो मैंने एन एच टेन में किया था, so that was completely out of the box.
हम्म Hmm
Recently Udta Punjab में uh, मैंने डाडा डस्से किया, which is completely apparently not my style. But I think धीरे धीरे जैसे जैसे डायरेक्टर्स आपकी आवाज़ पहचानते जाते हैं, उसमें ढूंढ लेते हैं कुछ ना कुछ। एंड कमिंग बैक टू जो हम बात कर रहे थे, क्वालिटी एंड क्वांटिटी की आजकल गानों की, कि इतने गाने आते हैं चले जाते हैं, मालूम ही नहीं चलता है। It is true, मुझे भी नहीं मालूम चलता है, बट दैट इज़ बिकॉज एक एक्सपोजर आज का अलग है। आज का यूथ अरबिक सुनता है, स्पेनिश सुनता है, इतना वेस्टर्न म्यूजिक सुनता है, हर डिफरेंट देशों के म्यूजिक आ गए हैं एंड एक्सपोजर इतना ज़्यादा है। सो आई थिंक इंडिया का youth is also very influenced by that and वो इंडियन म्यूजिक में भी वही सुनना चाहते हैं।
ठीक है सर साहब, सीधी सीधी बात, क्या पहले अब स्थिति आ रही है? पहले लोग कहते साहब, पुराने गाने वाले बताते थे मुझे, मेरे तमाम गायक मित्र के साहब, पहले एक बढ़िया संगीतकार साहब जो है धुन ले आते थे और फिर धुन पर चर्चा होती थी, फिर वो हारमोनियम पे धुन बजती थी और फिर किसी बड़े लेखक या शायर से कहा गया यार इस धुन पे परिस्थितियां ये हैं, सिचुएशन ये है, गाना।
मैं आपको जी,
ये अभी भी ऐसे बनाते हैं? ये भी मतलब मेरी तरह पुराने ख्यालात के हैं।
इसका मतलब ये कह रहे हैं मेरी तरह पुराने ख्यालात के हैं।
अच्छा
सर सर पुरानी ज़मीन पे ही नई बिल्डिंगें खड़ी होती हैं। हमारे जो सिखाए हुए हैं ना, तीन तीन छः छः महीने के बच्चे जो हैं।
नहीं, मैं मैं सिर्फ ये जानना चाह रहा हूँ कि पहले क्या होता है। तो पहले बनी बनाई ऑर्केस्ट्रेटेड डिजिटल म्यूजिक की धुन आपको आ जाती है या पहले गाना? अब आजकल का प्रोसेस क्या है? तो नौजवान समझे ना उनको क्या सुनने को मिल रहा है।
कोई बताएगा?
बताइए भाई,
हाँ
आजकल का प्रोसेस क्या है?
हाँ
आजकल का प्रोसेस तो बहुत सिंपल है sir. The biggest inspiration is copy.
हाँ, Copy.
हाँ, अरे हाँ, it's so सिंपल.
जिसका माल जहां मिले उठाओ और दे दो।
मैं आपको बताता हूँ, you know ninety percent जो लोग काम करवाते हैं ना, वो सीधे सीधे आपको एक गाना सुनाते हैं कि यार ये गाना देखा है तुमने, ऐसा गाना बना दो यार।
हाँ, अच्छा,
अरे ऐसा गाना बना दो का क्या मतलब होता है? मतलब खुद की, मेरे ख्याल से खुद की पकड़ भी बहुत कमज़ोर हो चुकी है।
हाँ
पहले के डायरेक्टर्स को बहुत नॉलेज होती थी स्क्रीन प्ले की और स्टोरी की और स्टोरी की डेप्थ की कि इसके अंदर क्या इमोशन चल रहा है। म्यूज़िक क्या होता था? म्यूज़िक आपकी फीलिंग्स को एनहांस करने के लिए यूज़ किया जाता था।
हाँ,
म्यूज़िक है क्या? म्यूज़िक थोड़ी दिखता है, म्यूज़िक तो एहसास है और उस एहसास को बा, बाखूबी मतलब निभाया जाता था।
तो आप कह रहे हैं कि अब मतलब सबसे आसान तरीका होता है कि आपको मोटा मोटी एक पैकेज डील दे दी जाती है कि भाई ये गाना ऐसे बना लो।
नहीं नहीं, हमको नहीं, हमको नहीं, हम लोग नहीं करते ये सब।
अच्छा, आपको नहीं, ठीक है, अच्छा आप ये नहीं करें, मतलब बाकी लोगों को पैकेज डील दे दी।
हमको, हाँ, हम अभी भी धोती पहनते हैं।
नहीं, असल में पहले जो होता था, मैं दो दो दिन पहले ही जावेद साहब के साथ बैठी थी किसी सिलसिले में, तो ये असल में पहले क्या होता था, गाना लिखा जाता था, even up to around twenty years ago.
हम्म,
पहले जो है उसकी जो शायरी होती थी
देखिए आपने खुद ही कह दिया up to around twenty years ago, यानी कि बीस साल पहले तक गाना लिखा जाता था।
जी,
पिछले बीस साल से क्या लिखा जा रहा है?
मेरे हिसाब से जो नाइन्टीज़ का दौर था वो सबसे ख़राब था म्यूजिकली, नॉट now.
हाँ हाँ, अच्छा,
To new millennium two thousand से तो हमारा म्यूज़िक इम्प्रूव हुआ है। जो मेरे मेरे हिसाब से जो लेट एटीज़ नाइन्टीज़ का Bollywood म्यूज़िक था वो सबसे ख़राब था।
हम्म हम्म,
लेकिन अब क्या होता है, अब धुन nine times out of ten धुन पहले मिलती है।
धुन पहले में।
हाँ, तो राइटर को धुन दी जाती है जो, तो अभी भी एम्फेसिस मेरे ख्याल से अब एम्फेसिस ज़्यादा मेलोडी पर, ना कि राइटिंग पे, मेलोडी पर है।
मेलोडी पर है, ठीक है, ये मुझे नहीं पता, जब मैं सवाल लेना शुरू करूंगा तो पता चल जाएगा आप लोगों से यहाँ पे।
And I think the beat as well.
हाँ, आप कुछ कहना चाह रही थी, प्लीज। हाँ,
I think it's it's beat भी बहुत मिलती है, पहले बीट बनती है, उसी एक ही बीट के ऊपर वही गाने।
अभी एक्चुअली क्या है ना, कोई तरीका नहीं है संगीत बनाने का।
अच्छा, आपको माइक इस्तेमाल करना पड़ेगा भाई। हाँ जी, आप कह रहे हैं? हाँ
I think what Kanika ji is talking ना, this is what is happening today.
हाँ हाँ,
You know, beat बना दो, you know, अच्छी एक बीट बना दो। बिलीव मी, एक वक्त होता था कि हम लोग जब कॉम्पोजिशंस बनाते थे ना, तो उसमें हम मयार ढूंढते थे, उसमें हम ढूंढते थे कि इसमें ऐसी क्या चीज़ है जो लोग बागों के दिलों में बसेगी। मगर आज है ना, हम वो सब नहीं ढूंढते, हम ये ढूंढते इसमें टंग चिक टंग चिंग टंग चिक टंग चिंग टंग, ये चलती रहे, रेलगाड़ी चलती रहे।
नहीं नहीं भाई, सिर्फ देखिए वही, अब आप लोग चूंकि ईमानदारी से बात कर रहे हैं तो मैं आपको बताऊं, अ, हमारे एक बहुत पुराने अजीज निर्देशक, अ, प्रोड्यूसर मित्र थे, तो उन्होंने एक दफ़ा हमें बताया था, ऐसी मैं इसी टाइप की चर्चा करने लगा उनसे, जो उन्हें शर्तियाँ पसंद नहीं आई, तो उन्होंने कहा बॉस पहले दस दिन तो गाना डिस्को में बजना चाहिए, दो गाने पिक्चर में ऐसे होने बहुत ज़रूरी है। तो आप लोगों को भी बोला जाता होगा जब मुझसे बता सकते हैं।
अरे मैं आपको एक, एक, एक केस बताऊंगा आपको। एक बहुत बड़े डायरेक्टर, हम गुलजार साहब के साथ काम कर रहे हैं, तो वो गुलजार साहब से पता है क्या पूछ रहे हैं, गुलजार साहब ये टैक्सी में चलेगा ना?
हाँ हाँ, किसे?
I swear it. तो मैंने तो अपना मुंह छुपा के हट गया, मैं बोला आज डंडा गिरा।
नहीं, फिर उन्होंने, फिर उन्होंने बड़े प्यार से कहा कि ये तो बहुत अच्छा है, लेकिन वो वाली बात नहीं है।
हाँ
तो गुलजार साहब ने बड़े प्यार से देखा उनको, बोले जनाब ये वो वाली बात क्या होती है, मुझे पहले एक्सप्लेन करिए।
ठीक है, मैं
तो बड़ा होता है, ये सब चीज़ें भी होती हैं, हर आदमी एक्चुअली
कम से कम आप लोग, कम से कम आप लोग ईमानदारी से ये तो मान रहे हैं, एडमिट कर रहे हैं कि ये दबाव रहता है। हालांकि आपका ये कहना है कि
नहीं, लेकिन क्या देर आर सी, मुझे ऐसा लगता है कि अच्छे बुरे लोग हर डेकेड में रहे होंगे और अभी भी there are good directors those who believe in scripts और म्यूज़िक। और हमेशा देखिए हिंदुस्तान में at least on an average hundred picture बनती है,
हम्म, लेकिन उम्र नहीं होती इन गानों की, ये तो हकीकत है।
उम्र नहीं होती लेकिन पिक्चरें हिट कितनी होती है,
हम्म, हम्म,
गिनती की चार या पांच, वो भी ढूंढनी पड़ती है कि ये पिक्चर कौन सी है।
हम्म, तो वो जगह नहीं मिल पा रही है।
तो नहीं, जगह नहीं मिल पा रही। और दूसरी चीज़ क्या है, अब ज़्यादा ध्यान ये है कि इसका सेलिंग पॉइंट क्या है, ये किस तरीके से तीन दिन में सौ करोड़ कर ले।
हम्म, लेकिन एक, अ, अ, आप लोगों के सवाल लेने से पहले एक आखिरी बात, ये भी मुझे बताया और समझाया गया है कि अब बाजार की वजह से, आर्थिक कारणों की वजह से। ये बहुत ज़रूरी है, फिल्म चले ना चले म्यूजिक ज़रूर चले। बस आप बताना चाहेंगी इसका प्रेशर होता है जब आपके पास गाना आया जाता है लिखवाने के लिए कि भाई देखो इसको ऐसे बनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गाने पे फिल्म टिकी है, फिल्म पे गाना नहीं टिका है।
मैं आपको एक बहुत दिलचस्प बात बताऊं, हाल ही में मैं किसी फिल्म जिससे मैं, जिसके गाने मैंने लिखे हैं, उसकी मैं एक मार्केटिंग मीटिंग में वहीं बैठी हुई थी, <laughs> मतलब मेरा उधर कोई काम नहीं था, बट यूं ही तीन चीज़ें डिस्कस हो रही थी बस, poster, trailer, the first song.
हाँ।
तो मैं कह रही हूँ poster, trailer, first song, film, content, screenplay, acting, direction. तो ये एक कुछ फॉर्मूला मुझे बताया गया कि भाई पोस्ट, टीजर, पोस्टर, आपका फर्स्ट ट्रेलर और ये जो पहला गाना है उससे भाई पब्लिक को अट्रैक्ट करना पड़ता है।
नहीं, वो वो प्रेशर है, वो दबाव है, वो आप कुछ नहीं कर सकते उसका।
इसीलिए वो पार्टी वाला गाना, इसीलिए वो पार्टी वाला गाना बड़ा ज़रूरी होता है, जिसको आप डिस्को गाना कहते हैं, आज उसको पार्टी वाला गाना कहते हैं।
पार्टी वाला सबसे ज्यादा, हाँ वो मतलब उस समय मुझे बताया गया दस एक साल पहले।
मैं, मैं कुछ बोलना चाहूँगा, मुझे कुछ याद आ गया।
जी, फिर मैं चाहूँगा आप कुछ सवाल लेना यहाँ से।
ओके, मैं ये बात बोलना चाहूँगा। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ हुई थी। हम, हम एक डायरेक्टर के पास, हमें किसी ने रिकमेंड किया कि जाओ, ये आए हैं डायरेक्टर और ये होटल में ठहरे हुए हैं और आप जाओ और वहाँ सेटिंग करो। उस वक्त रमज़ान का महीना था और हम दोनों भाई रोज़े में होते थे। तो मैंने कहा यार रोज़े में इतना प्रेशर लगाएंगे कहीं प्रॉब्लम ना हो जाए। तो हमें ये भी डर था कि यार अब रोज़े के चक्कर के अंदर कहीं फिल्म ना चली जाए। तो मैंने कहा चल संभाल लेंगे यार, दोनों भाई हम लोग एक दूसरे को करके पहुंच गए। अब हम उन्होंने हमने गाना सुनाना चालू किया तो उन्होंने, उनका लिटरली एक्सप्रेशन ये था, वेरी नाइस वेरी नाइस। फिर हमने दूसरा सुनाया, फिर हमने तीसरा सुनाया, तो वो हर गाने को वेरी गुड ये गाना रख लो, और ऐसे करके है ना उन्होंने सोलह गाने रख लिए। अब मैंने वाजिद के कान में बोला, मैं बोला Wajid he is making one film only ना। तो वाजिद बोला हाँ एक ही पिक्चर बना रहा है। तो मैंने कहा वाजिद ये आदमी कुछ और है। मैं बोला रुक जा अभी इसके। तो बोले एनीथिंग न्यू। तो आप यकीन मानना मैंने गाना चालू कर दिया, आए हो मेरी जिंदगी में तुम बहार बनके, मेरे दिल में यूं ही रहना। He looked, he saying super hit, I will take this. <laughs> तो मैंने बोला वाजिद ये है वो, इसके लिए हम लोग मेहनत कर रहे हैं। <laughs> ये पांच आंख वाला आदमी है, मैंने इसको छोड़ दो।
आ, लेकिन फिर भी मैं मानता हूं कि रेडियो के युग में और रेडियो बहुत खूबसूरती से, हाँ देखिए सर्वप्रिया जी हमारी साथी ये प्रश्न पूछना चाहती हैं, और आप लोग में से मैं कोशिश करूंगा जितने सवाल हों। हाँ प्लीज।
Kausar Munir जी, पहले तो मैं आपको बधाई देती हूँ कि क्योंकि मैं मैं ज़्यादा लिरिसिस्ट है नहीं इंडस्ट्री में जो फीमेल्स हों और music directors तो पता नहीं शायद कोई है ही नहीं जो फीमेल्स हों। लेकिन मेरा सवाल Sajid Wajid से है। आप लोग इतनी जगह पे रियलिटी रियलिटी शोज़ आप बहुत जज करते हैं और जब मतलब कोई विनर होता है और बहुत सारे बहुत सारे टैलेंट है और लगता है कि यही अगला स्टार होगा, सब कुछ होगा, लेकिन फिर भी ऐसे क्यों होता है कि डेढ़ सौ फ़िल्मों में अरिजीत सिंह ही गाना गा रहा है? आप फिर यूथ आए, आगे कैसे आएगा अगर आप लोग चांस नहीं देंगे? और यूथ को, क्योंकि यूथ कॉन्क्लेव है इसलिए मैं ये बात जानना चाहती हूँ कि फिर बार बार एक ही सिंगर को इतना क्यों गवाया जाता है जबकि हमारे पास इतना टैलेंट है पूरे देश में?
अच्छा, एक ही सिंगर को क्यों, कोई सफल हो जाए तो उसको बार बार नहीं गवाएँ?
नहीं नहीं सर, गवाना चाहिए लेकिन एक बहुत ही रेपिटेशन हो जाता है।
अच्छा, बाकी को? हाँ, मुझे भी उन्होंने आज तक कभी मौका नहीं दिया। हाँ, बताइए आप लोग, एक ही एक ही को क्यों गवाते हैं आप?
देखिए हिंदुस्तान में ये सब नहीं, हिंदुस्तान के अंदर ऐसा होता है, पहले तो अपनाते नहीं है कि आदमी स्ट्रगल करता रहता है, कई साल निकल जाते हैं, उसकी पूरी हालत ख़राब हो जाती है, लेकिन जब वो कामयाब होता है तो फिर वही दिखता है और कोई दिखता नहीं।
खाली कनिका जी गाना गाएँगे, बाकी को मौका नहीं।
और ऐसा ये आप अरिजीत के साथ नहीं, नहीं, कुमार शानू जी के साथ भी हुआ था, उदित नारायण जी के साथ भी हुआ था, सोनू निगम साहब के साथ भी हुआ था, और इवन कविता जी के साथ में, अलका जी के साथ में, जितने सिंगर्स, एक टाइम था कि कोई एक ही सिंगर गाता था, बाकी दूसरे को चांस नहीं मिलता था। I think आज बल्कि आपको लग रहा है ऐसा, बट मुझे ऐसा लगता है कि बहुत नए सिंगर्स गा रहे हैं। मोहम्मद इरफान बहुत अच्छा गा रहे हैं, जिनके गाने काफ़ी हिट हो रहे हैं। Kanika is singing so good. तो आज नई वॉइस की अ, कदर है और नई वॉइस को चांस दिया जा रहा है, तो ऐसा नहीं लगता है कि सिर्फ एक ही जन गा रहा है।
और कोई अगर हो कोई सवाल? हाँ, इधर से।
और रियलिटी के माध्यम से मैं बोलूँगा आपको कि क्या है, एक रियलिटी शो जो होता है ना, उसके अंदर बच्चे जो गाते हैं, वहाँ जो उनको सक्सेस मिलती है ना, वो रियलिटी शो के बाद हजम करना भारी पड़ जाता है उनको, because the kind of attention they get, you know, they become popular in six months.
जी जी, हाँ प्लीज बताइए बताइए। लेकिन मैंने आपसे एक बात कही थी कि उसमें भी वो 40 साल 45 साल पुराने गाने गाते हैं।
जी
आप जैसे ही संगीतकार जजेस को प्रभावित करने के लिए, उस प्रतियोगिता को जीतने के लिए उस समय के गाने गाते हैं वो लोग।
बिल्कुल सही बात। नहीं, लेकिन अभी एक्चुअली यही होता है ना कि वो रियलिटी शो के लिए तैयारी एक अलग होती है, बट रियलिटी शो की तैयारी और असल ज़िंदगी की तैयारी अलग होनी चाहिए, इसमें फ़र्क है।
जी <laughs> हाँ, कुछ आपसे हाँ प्लीज बताइए सर।
नमस्कार Sajid Wajid भाई, आपका पुराना फैन हूँ।
नमस्कार।
एक छोटी सी बात है, कहा जाता है बेखुदी आठों पहर हो ये ज़रूरी तो नहीं। जब आप दोनों बेखुदी में नहीं होते हैं तब क्या बनाते हैं और तब क्या गाते हैं?
आपकी आवाज़ दिल पसंद है। सुना आपने?
तब क्या बनाते हैं, तब क्या गाते हैं?
जब हम बेखुदी में नहीं होते, थोड़ा सा बेखुदी के मायने है ना, आजकल मैं बहुत भूल चुका हूँ, बहुत डिफरेंट डिफरेंट आते हैं।
हाँ,
किस बेखुदी की बात कर रहे हो? नाइन्टीज की, एटीज़ की के टू थाउजेंड?
नहीं, मैं उस वक्त की बात कर रहा हूँ जिससे में आप कमर्शलाइज नहीं होते हैं।
जब हम कमर्शलाइज नहीं होते हैं तब हम एक दूसरे भाई का दिल जीतने की कोशिश करते हैं। मैं कुछ ऐसी चीज़ बनाना चाहता हूँ जिसकी वजह से इसकी चेहरे पे मुस्कान आ जाए और ये बोले वाह यार। और
क्या ये वो वाले गाने होंगे जो अभी तक रिलीज नहीं हुए?
नहीं, ऐसे भी बहुत सारे गाने हैं।
ये वो वाला संगीत होगा।
I will be very honest with you, ऐसे भी बहुत सारे गाने हैं जो हमारे रिलीज नहीं हुए और हम देना भी नहीं पसंद करते।
हाँ, विज्ञापन की दुनिया में कहा जाता है कि बहुत सारा विज्ञापन की दुनिया का ऐसा काम है जिसे यादगार माना जाता है लेकिन वो कभी सामने नहीं आया। तो संगीत में भी ऐसा होता है?
सर
नहीं नहीं, ऐसा नहीं। मुझे ऐसा लगता है कि हमने जो भी काम किया अभी तक के, आ, उसमें बहुत सारे गाने ऐसे हैं जो हमको पसंद है तो ही वो आए हैं, क्योंकि हम लोग सुनाते ही हैं वो गाने जो हमको पसंद होते हैं।
हाँ, तो ही हुआ है जी। और कोई अगर यहाँ पर वक्त बहुत कम है, हाँ प्लीज। हाँ,
अब एक एक छोटा सा सवाल था कि 80 करोड़ से ज़्यादा लोग गाँवों में रहते हैं हिंदुस्तान में।
Check check.
ओ मैं मैं लूंगा आपका सवाल। हाँ प्लीज हिमांशु।
जी, 80 करोड़ से ज़्यादा लोग गाँवों में रहते हैं। जो पॉपुलर कल्चर है अभी हिंदुस्तान में, जिसका आप सब जिक्र कर रहे हैं, अ, उसमें उस सोच का, उस फोक म्यूज़िक का बहुत ज़्यादा अब चर्चा भी नहीं होती। एक समय था जब बहुत सारी फोक फोक म्यूज़िक जो थी, जो ऐसा भारत जिसके बारे में लोग बहुत कम जानते थे, उसको रिवाइव करने की कोशिश होती थी। वो पॉपुलर म्यूज़िक पॉपुलर कल्चर में रिफ्लेक्ट करता था। अभी जो पिछले तीन चार साल पाँच साल से जो आप लोग ज़्यादा बेहतर समझते हैं मैं क्या पूछ रहा हूँ, अ, वो जो भारत है जो गाँवों में रहता है, अस्सी करोड़ से ज़्यादा लोग गाँवों में रहते हैं, अ, उनकी जो नीड्स हैं, उनकी जो एस्पिरेशंस हैं, उनकी जो फोक म्यूज़िक है, उनकी जो लोकल कल्चर है, अ, क्या वो पॉपुलर कल्चर में रिफ्लेक्ट होता है आजकल, अ, या होता है तो किस हद तक होता है? अ, और आपको लगता है कितना ज़रूरी है कि जब आप एक मास बेस के लिए म्यूज़िक बना रहे हैं तो एक अर्बन लैंडस्केप तक आप क्या अपने आप को लिमिट कर रहे हैं, या आप, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो शहरों में लग, रहने वाले लोग जो रिलेट करते हैं जिस म्यूज़िक से, शायद वो जो ग्रामीण परिवेश में जो लोग रहते हैं वो डायरेक्टली उससे रिलेट नहीं करते होंगे। तो पॉपुलर कल्चर में जो रूरल लैंडस्केप की जो अपनी सोच है,
सर ये इतना बड़ा आपका सवाल है
ये आप।
क्योंकि मैं
नहीं
नहीं, मेरे ख्याल में उनके उनके सवाल का सारांश, उसकी भावना ये है कि जिसे हम लोकप्रिय संस्कृति कहें और ग्रामीण संस्कृति का हिस्सा है,
I will be very honest, मैं आधा भूल गया हूँ।
जी
उसमें से जन्मिया हुआ संगीत, उसमें से उपजा हुआ संगीत कहाँ कहाँ आप लोग पकड़ पाते हैं। फोक गीत तो बनाकर संगीत में उतार कर उसको पिरो कर बनाते हैं, तो मेरे ख्याल में वो ये पूछ रहे हैं वो कहाँ पर दिखाई पड़ता है लोकप्रिय संगीत में।
नहीं, मुझे लगता है बल्कि आज के ज़माने में, आपका सवाल जो है, आज के ज़माने में फोक म्यूज़िक ज़्यादा यूज़ होता है, लेकिन तरीका यूज़ करने का ऐसा है जो आपको पता नहीं चलता, बिकॉज उसको इस तरीके से खूबसूरती से बनाया जा रहा है।
जी।
ऐसे बहुत से गाने ऐसे हैं जिनका फोक लेके उसको एक मॉडर्न गाने में बना दिया गया है, और जो एंजॉय कर रही है यूथ आज, जो एंजॉय कर रही है उसके अंदर फोक है, और एक गाने नहीं बहुत सारे गाने।
और, और चक्कर क्या है, बहुत
Truly.
मैं एक सवाल पीछे से लेना चाहूंगा। हाँ प्लीज।
बहुत
Uh, मेरा नाम साइमा है और मैं एक शो
और मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि इनका बहुत ही मशहूर रेडियो का कार्यक्रम है जिसका नाम है, और मैं इनका बहुत बड़ा फैन हूं, जिसका नाम है पुरानी जीन्स। प्लीज।
जी, सुन,
हाय साहिबा,
मैंने आपकी रेडियो सुन के सारी पुरानी जीन संभाल के रखी है।
<laughs> ओके सो I think मैं जो शो करती हूँ पिछले तेरह साल से पुराने गाने चलाती हूँ और uh, इस जनरेशन को बहुत अच्छे से समझती हूँ क्योंकि हम आईफोन सेवन जनरेशन है। हमें अपग्रेड की बहुत जल्दी जल्दी ज़रूरत पड़ती है। तो uh, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बहुत बधाई देना चाहूँगी कि इतने प्रेशर के बावजूद उस तरह का म्यूज़िक और उस तरह की सिंगिंग आप लोगों ने बेकरार रखी बरकरार रखी है। मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगी क्या फ़र्क इतना है कि जिस ज़माने में नौशाद साहब म्यूज़िक बनाते थे या मजरूह साहब लिखा करते थे उस ज़माने में वो ये नहीं सोचा करते थे कि मार्केट में सप्लाई क्या है। वो अपना शौक पूरा करते थे अपने टैलेंट को अपने पैशन को सामने लेकर आते थे और इसलिए वो गाने पेड़ बन के खड़े हैं हमारे सामने। और आज शायद आपको उतना मौका नहीं मिलता कि आपके अंदर जो आर्टिस्ट है वो खुल के वो कर सके जो वो करना चाहता है। बार बार मार्केट डिमांड की वजह से वो बकल डाउन कर देता है कॉम्प्रोमाइज़ कर लेता है। कौसर जी आपसे मेरा ये सवाल है कभी किसी ने
मैं साइमा ज़रूर चाहूँगा कि आप हाँ उनसे पूछिए और कनिका आप ज़रूर इसका जवाब दीजिए। आप एक लोकप्रिय गायिका हैं तो कभी अगर आपको ये दिल में दर्द होता है भाई ये वाला गाना गाए काश हमने गाया होता प्लीज़।
कौसर जी मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कभी आपके पास कोई ऐसी डिमांड आई है कि आपको इस तरह का गाना लिखना है और आपने बिल्कुल मना कर दिया कि नहीं मैं इस तरह का गाना नहीं लिखूंगी और अपने अंदर के आर्टिस्ट को जिंदा रखा क्या आपने ऐसा किया? मैं आपके अंदर के आर्टिस्ट से ये जानना चाहूँगी जिसने मार्केट डिमांड के सामने अपने आप को नहीं झुकने दिया।
हम्म आपने <laughs> हाँ प्लीज़ कौशल जी जवाब दीजिए।
ये एक हफ्ते में चार बार करती है सर।
Uh, हाँ हाँ इस बस simple one word answer is yes. लेकिन इतना ये क्लिनिकल नहीं है, मैं मार्केट को बुरा नहीं मानती। हम मार्केट में ही अपनी अप, मे, मेरा जो अगर गीत हो या मेरा शेर हो या मेरी कविता हो, मैं उसे जब तक लोग सराहेंगे नहीं, उसे ख़रीदेंगे नहीं, मुझे यहाँ पे नहीं बुलाया जाएगा। तो वो उस उस चीज़ से मेरा प्रॉब्लम नहीं है। मेरी प्रॉब्लम है कि अगर कुछ मेरी सेंसिबिलिटी, मेरे ख़यालात और मेरी जिस तरह से मैं अपनी ज़िंदगी जीती हूँ उसके बारे में सोचती हूँ, मेरी चौदह साल की बेटी है, मैं जो उसको आ, समझाना, पढ़ाना, लिखाना चाहती हूँ, अगर उससे कुछ विपरीत हुआ तो फिर मैं वो नहीं करती।
ठीक है मैं बस एक आखिरी सवाल लेना चाहूँगा।
बट
हाँ वक्त बहुत कम है जी।
एक सवाल पूछना चाहूँगा। हम सब बात कर रहे हैं कि मार्केट डिमांड की, पॉपुलर डिमांड, लोगों को जो चाहिए वो देना चाहते हैं। पहले एक फेज़ थी जब स्टोरी रुक जाती थी, जब गाना आता था एंड कई बारी जो है वो स्टोरी से लिंक भी नहीं होता था। फिर एक फेज़ आई कि स्टोरी और ज़्यादा तेज़ आगे बढ़ती थी गाने के साथ। अभी जिस तरह की जनरेशन है और जिस तरह के लोग बात करते हैं, people are impressed by Hollywood, they don't even have songs in the movies. अगर इस तरह से पॉपुलर डिमांड के आगे झुकते रहेंगे और स्पाइनलेस हो जाएंगे, ऐसा कहीं वक्त तो नहीं आएगा हमारी इंडस्ट्री में कि मूवीज़ के अंदर सॉन्ग्स होंगे ही नहीं।
ठीक है, ओके। लोकप्रियता के आगे हम कब तक झुकेंगे? चलिए समाधान की बात करना जरूरी है।
सी, ऐसा वक्त आ गया है, आपको अगर पता होगा कि ऐसी फिल्में आई थी बीच में, राम गोपाल वर्मा ने फिल्म निकाली जिसमें गाने नहीं थे।
हम्म,
बहुत सारी ऐसी फिल्म आई है जिसमें गाने नहीं थे। और हॉलीवुड फिल्म के अंदर भी आपको गाने हैं ना, वो गाड़ी के ऊपर पिक्चराइज नहीं दिखते, मगर आप गौर से कभी भी हॉलीवुड फिल्म देखो ना, उनके बैकग्राउंड के अंदर गाने छुपे होते हैं, उसमें हुक्स छुपे होते हैं, म्यूजिक होता ही होता है।
जी नहीं, लेकिन, लेकिन ब-, बिल्कुल वक्त नहीं है। एक आखिरी बात कनिका जी आपसे, ये लोकप्रियता के आगे हम कब तक झुकेंगे? खाली वही एक मापदंड होगा, वही एक कारण होगा, वही एक वजह होगा, वही एक बेंचमार्क होगी कि पॉपुलर है ये गाना, ये पॉपुलर है ये म्यूजिक, तो यही डिलीवर करना है हमको।
मैं ये कहना चाहूँगी दैट, uh, जितने समय से मैं हूँ इंडस्ट्री में, मैंने एक, एक चीज़ यही देखी है दैट शायद पहले ज़माने में ऐसा नहीं होता था, uh, बट आज के ज़माने में म्यूज़िक डिसाइड कौन करता है वो बहुत बड़ी बात है।
हम्म, हम्म, बहुत अच्छा पॉइंट।
आज के ज़माने में म्यूज़िक डिसाइड करते हैं आपके म्यूज़िक कंपनी के सीईओ, उससे ऊपर उनके ओनर्स, उससे नीचे हीरो, उसके बाद उनके आर्टिस्ट कौन है,
आ, हम्म, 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 सही बात है।
उनको पेबैक कितना मिलता है उनसे। That is the truth.
तो मतलब पूर्णतः, पूर्णतः बाजारीकरण हो गया।
Then it comes to the music directors.
हम, हम, हमें, मैं, मैं आखिर में ए, एक ही चीज आप लोगों से पूछना चाहूंगा।
So music directors are really under pressure.
अब इस विषय का कोई समाधान सीधे तौर पर तो नहीं निकल सकता, लेकिन क्या कौशल जी संभव है क्या ये कि भाई दस फिल्मों में से या आठ फिल्मों में से दो के गाने अलग हों? कि बिल्कुल ये भी पॉसिबल नहीं है, ये भी संभव नहीं है, जिसमें ज्यादा सुरीले गाने हों, मेलोडी का ज्यादा असर हो,
कैसे होते हैं, लेकिन शायद वो सुनाई नहीं देते, क्योंकि वो जो रेडियो वेव्स, एयर वेव्स भी होते हैं वो भी खरीदे हुए होते हैं, तो शायद वो सुनाई नहीं देते।
वो सुनाई नहीं, वो दब जाते हैं।
एक, एक फिल्म आई थी जो चली नहीं, फैंटम, उसमें मेरे तीन गाने थे। वो अगर आप सूफी सुने तो वो सुने, लेकिन उसमें अफगान जलेबी चला था।
हम्म, अरे भाई ऐसा संभव है आठ दस फिल्मों में कोई दो तीन चार इस तरह के गाने आते हैं? गाने मैं ये कतई नहीं कहना हूँ कि नहीं आते, ये तो बिल्कुल गलत होगा, सरासर नाइंसाफी होगी आज के संगीत बनाने वालों के साथ, लेकिन वो ज़्यादा बेहतर हो जाएं या उनकी जगह ज़्यादा बड़ी हो जाए फिल्म में, क्या पॉसिबल है? या जैसे उन्होंने कहा सीईओ डिसाइड करता है, हीरो डिसाइड करता है, कंपनी डिसाइड करती है, उसके ऊपर उसका मालिक डिसाइड करता है।
ये होता रहेगा सर। ये हमारी ये सब बातचीत है ना, ये भी एक दौर की एक तरीका है।
हम्म।
आज हम लोग, आप हमसे ये सब सवाल कर रहे हो, आने वाले वक्त में आप दूसरे लोग बैठेंगे, आप अलग किस्म के सवाल करोगे, क्योंकि सिंपल सी बात यह है, जो बिकता है वो हंड्रेड परसेंट बिकता है और उसको दुनिया खरीदती है, मासेज ने उसको हिट कराया है, तो उसके ऊपर कुछ बोल ही नहीं सकते।
मतलब
और हम लोगों को ये होता है कि मोल्ड योर सेल्फ, आप ये काम करते हैं मगर आपको आपको सर्वाइव करना है, कंपटीशन में रहना है, तो आपको ये भी करना ही पड़ेगा।
ठीक है।